आज भी मुझे लगभग एक सौ दो साल का वो लोग मानते हैं। ये पूर्व जन्म के विषय में तो तीन बेटे एक बेटी मेरी है। बड़ा बेटा साठ साल का है इस समय, बड़ा बेटा साठ साल का है। पूर्व जन्म की घटनाएं आज भी तीन साल की उम्र से आ, मैं अपने परिवार में जाना आना करता, अपने परिवार को बोलता था कि मेरे बच्चे हैं, मेरे माता मुझे जाना है, तो मेरी माँ डांटती थी कि तेरा शादी नहीं हुई, तू कौन है, कहाँ से है। संस्कृत पढ़ाता हूँ, जूड़े, कराठे, लाठी, तलवार, योग, डिफेंस, और बच्चों को, छोटे छोटे बच्चे कोई पाँच साल के, चार साल के, छः साल के, दस साल के बच्चों को मंच का संचालन कैसे करना है, ये भी हम वहाँ पर अपनी शिक्षा दीक्षा देते हैं। ओम स्वस्ति पंथा मनुचरेम सूर्या चंद्रमसा विवा पुनर्ददाग्नता जानता संगमेमहि। ओम। मेरा नाम योगेंद्र मेधावी है। मैं गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय से वेद विभाग से पी एच डी कर रहा हूँ और अभी वैसे मैं रहने वाला Mathura का हूँ और Mathura में दोनों परिवार हैं जो मेरे पूर्व जन्म के परिवार हैं। गुरुकुल कांगड़ी में मैं संस्कृत में वेद विभाग का कार्य संभाल रहा हूँ और उसके साथ साथ मैं अनाथों की कार्य, जैसे अनाथों की शिक्षा दीक्षा होनी है, उनकी फीस भरनी है, उनके कपड़े लत्ते के काम करना, वो भी हम लोग करते हैं अपने गुरुकुल से। तो राष्ट्र के लिए काम कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य यही होता है कि भारत नहीं विश्व में हम Vaidik Sanskriti का प्रचार करें, वेद का प्रचार करें, ऋषियों की परंपरा को लेके जाएं। मैं फॉरेन फॉरेन कंट्रियों में भी आना जाना ज़्यादा रहता रहता है और वहाँ आजकल यूट्यूब पर भी पढ़ा रहा हूँ संस्कृत आदि का। संस्कृत पढ़ाता हूँ, जूड़े, कराठे, लाठी, तलवार, योग, डिफेंस, और बच्चों को, छोटे छोटे बच्चे कोई पाँच साल के, चार साल के, छः साल के, दस साल के बच्चों को मंच का संचालन कैसे करना है, ये भी हम वहाँ पर अपनी शिक्षा दीक्षा देते हैं। और गुरुकुल कांगड़ी में जब हम देखते हैं तो गुरुकुल कांगड़ी आपने सुना होगा, गुरुकुल कांगड़ी अपने आप में प्राचीन विश्वविद्यालय है और उस समय का है जब अंग्रेजों के समय की बात चल रही है। उस समय स्वामी श्रद्धानंद जी ने उसकी स्थापना की थी। तो स्वामी श्रद्धानंद जी ने इसलिए स्थापना की थी कि जिससे राष्ट्र का काम हो सकते हो सके, जिससे, क्योंकि कहते हैं कि जिसके पास ज्ञान है वो उतने ही ज़्यादा सुख को प्राप्त करता है, जिसके पास नॉलेज नहीं है वो उस नए ज्ञान को प्राप्त, वो सुख को प्राप्त नहीं करता। इसलिए एक महर्षि दयानंद जी ने एक बात लिखी है, पठति तदपि मर्तव्यम न पठति तदपि मर्तव्यम, तो दंत कटा कटे किम कर्तव्य। इसका उत्तर दिया है कि जो पढ़ता है वो भी मरता है और जो नहीं पढ़ता है वो भी मरता है। तो महर्षि दयानंद कहते हैं ना विद्या विनाशोकम नराणाम जायते ध्रुवम, कि हाँ ठीक है, दोनों की स्थिति यही होगी, परंतु जिसके पास विद्या होगी, ज्ञान होगा, उस व्यक्ति का जो समय है वो चाहे अल्प समय तक जिए लेकिन वो उसको आनंद पूर्वक जिएगा। इसलिए हमारे कपिल महर्षि कपिल कहते हैं ज्ञानात् मुक्ति, ज्ञान से ही व्यक्ति की मुक्ति होती है। तो हमारा काम है कि हम अपनी राष्ट्र की धरोहर को बचाएं, आज जो बहुत ज़्यादा धर्म परिवर्तन हो रहा है तो वो धर्म परिवर्तन को रोकने का काम भी हम और आपका ही है। इसलिए हमें उसको रोकते हुए अपनी संस्कृति का प्रचार करना है और अपनी संस्कृति का जब हम प्रचार करेंगे ना, वो तब होगा जब आपके वो जीवन में होगा। अगर आपके जीवन में नहीं है और आप उसको बोल रहे हैं तो उसका प्रभाव नहीं आएगा। इसलिए हमें अपनी ऊर्जा को बढ़ाना चाहिए, अपनी एनर्जी को बढ़ाना चाहिए और एनर्जी को बढ़ा करके जब हम काम करते हैं तो वो एनर्जी ही एक ऑरा के रूप में, जैसे पृथ्वी का एक ऑरा है और और ओजोन परत नाम के आपने सुना होगा, सूर्य की किरणों को रोकने का काम वो ओजोन परत करती है। तो ओजोन परत का काम क्या है? हमारी रक्षा करना। और ज्ञान हमारे पास होगा तो ज्ञान भी हमारी रक्षा करेगा, और ज्ञान हमारी रक्षा करेगा तो जिससे हम क्या होंगे? हम रक्षित होंगे। कहते हैं धर्मो रक्षति रक्षतः, जो धर्म की रक्षा करता है धर्म उसकी रक्षा करता है। लेकिन धर्म भी कैसे रक्षित होगा कि धर्म से मूलम अर्थ, धर्म का मूल क्या है? अर्थ है। इसलिए धर्म के मूल को, अर्थ को भी हमको अर्जित करना है और अपने सामर्थ्य को बढ़ाना है, तभी हम इस राष्ट्र की दिशा और दशा में परिवर्तन करना कर पाएंगे। और राष्ट्र की दिशा दिशा में परिवर्तन होगा तो हमारे देश में राम राज्य वापस पुनः आ जाएगा। इसलिए हमें आवश्यक है विद्या की तरफ बढ़ना चाहिए। मूल हमारा विद्या है और विद्या को ही हमें ग्रहण करना चाहिए। सबका साथ सबका विकास। ओम नमस्ते।
विदेशों में कैसे प्रचार कर रहे हैं इसका?
विदेशों में ऑनलाइन के द्वारा गूगल मीट से, जूम से हम प्रचार करते हैं, वेबिनार रखते हैं, सेमिनार रखते हैं और वहाँ जा कर के भी आ, कार्य करते हैं। वो लोग वहाँ से बुलाते हैं, वहाँ के कुछ लोग संस्कृत भी जानते हैं। मैं नासा में भी गया, नासा के जो वैज्ञानिक लोग हैं वो संस्कृत पढ़ रहे हैं। ये देखिए, भारत में संस्कृत है और संस्कृत के बहुत सारे ब्रह्म खान है, भंडार है, लेकिन यहाँ संस्कृत की लोग उतनी वैल्यू नहीं करते। लेकिन आप फॉरेन में जाइए, अमेरिका में जाइए, आप जर्मन में जाइए, फ्रांस में जाइए, आप मॉरिशस में जाइए, नीदरलैंड में जाइए, इन देशों में आप देखेंगे कि संस्कृति का गजब का प्रचार है। वो क्यों है? क्योंकि उनको उसका महत्व पता है और जब उनको उसका महत्व पता है तो वो काम कर रहे हैं। वो लोग जीते हैं, हम लोग केवल बोलते हैं। वो लोग जो अगर हम कोई कहते हैं कि वेदों में ये लिखा है, वेदों में ये चीज़ें हैं, तो उससे वो चीज़ उसको प्रैक्टिकल करते हैं और प्रैक्टिकल करके उसको अनुभूत करते हैं, साक्षात करते हैं। आजकल योग चल रहा है, योग को विदेशों ने क्या कर दिया? योगा कर दिया, जबकि शब्द मूल क्या है? योग शब्द है। योगश्चित्त वृत्ति निरोधः महर्षि पतंजलि कहते हैं। तो हमें योग को भी हमने बाहर भेजा, लोगों के पास गया, लोगों को उसका आ, आ, लाभ मिला, लाभ मिला तो लोगों ने योग करना शुरू कर दिया। बाबा रामदेव जी भी बहुत ज़्यादा इस विषय में काम कर रहे हैं, योग के विषय में। अगर भारत में, विश्व में अगर योग कहीं से आया तो वो रामदेव जी के द्वारा ही प्रचारित हुआ है। लिखा तो पहले था, लेकिन कोई अभिव्यक्तिकरण करने वाला इस प्रकार का कोई नहीं था। लेकिन आज उसको हमें दोबारा से परोसने की आवश्यकता है, उसको बांटने की आवश्यकता है। तरीके से अगर हम देंगे तो लोग ग्रहण जरूर करेंगे। और उससे पहले आपका जीवन अच्छा होना चाहिए, हमारा व्यक्ति व्यक्तित्व अच्छा है तो हमसे, हमारे प्रवचनों से, हमारे खान पीन से, हमारे रहन सहन से, हर चीज़ से हमारा उपदेश ही होगा और वही उपदेश हमारे जीवन का, समाज का कल्याण कर पाएगा। पूर्व में मैं लगभग तीन साल का था, तीन साल की आयु में मुझे वो सारा का सारा याद है और वो कई सारे न्यूज़ ट्वेंटी फोर आदि पर निकला हुआ भी है। तो आप जब देखेंगे पूर्व जन्म के विषय में तो तीन बेटे एक बेटी मेरी है। बड़ा बेटा साठ साल का है इस समय, बड़ा बेटा साठ साल का है और मेरी आयु लगभग उस समय पिचहत्तर की थी जिस जिस समय मेरी डेथ हुई थी। तो पूर्व जन्म की घटनाएं आज भी तीन साल की उम्र से आ, मैं अपने परिवार में जाना आना करता, अपने परिवार को बोलता था कि मेरे बच्चे हैं, मेरे माता मुझे जाना है, तो मेरी माँ डांटती थी कि तेरा शादी नहीं हुई, तू कौन है, कहाँ से है, तू कुछ नहीं है, इसलिए। और एक दिन माँ मुझे मार्केट में ले गई। हमारा दोनों गाँव की जो दूरी है वो लगभग डेढ़ किलोमीटर की दूरी है। कितने की है? डेढ़ किलोमीटर दूरी है। डेढ़ किलोमीटर की दूरी है। तो उस दूरी में जब हम कोई मार्केट में जाना तो वो बड़ा गांव है, मगोरा पंचायत Mathura जिले में पड़ता है, भरतपुर रोड पर। तो उस गांव में और अब जो इस गांव में दोनों में अंतर है केवल डेढ़ किलोमीटर का। वो फिर मैं मजा मार्केट में मेरे को माँ लेके गई कुछ सामान के लिए, वहाँ से मैं निकल गया गलियों के द्वारा। मेरे पर पी एच डी भी हो रही है, पुस्तक लिखी गई है, प्रोफेसर राजेंद्र जी जसू जी ने पुस्तक लिखी है मेरे ऊपर, जो लगभग चार सौ पुस्तक लिखी है, उन्होंने मेरा जीवन लिखा है, आप उसे भी देख सकते हैं। वहाँ से मैं गया तो माँ ने मेरे को एक दुकान पर छोड़ दिया, कहा कि आप यही रहिए, मैं आपके लिए कुछ सामान ले आता हूँ, फिर चलेंगे घर पे। तो जैसे ही माँ गई, दुकान वाले का ध्यान भटका, मैं वहाँ से गलियों में निकलता हुआ वहाँ पहुँच गया। और वहाँ पहुँच कर के मैंने देखा कि वहाँ पर मेरी छोटे बेटे की बहू बैठी है। और छोटे बेटे की जब बहू को देखा तो वो घूंघट घूंघट ऊपर करके बैठी थी। तो मैंने उसको जाते ही कहा, तुझे शर्म नहीं आती कि तेरे सामने तेरा ससुर खड़ा है और तुझे घूंघट करना चाहिए। तो उसने मेरे को ऊपर नीचे देखा, बोली चला जा नहीं तो बहुत मारूंगी। मैंने कहा अच्छा, तुझे तेरे माता पिता ने यही सिखाया है? बोले कि बोले अच्छा बहुत मारूंगी। तो उसके बाद लोग इकट्ठे हो गए, पूछने लगे क्या हो गया क्या हो गया। तो उन्होंने कहा कि भाई ऐसे ऐसे कह रहा है कि ये बग्गा कह रहा है अपने आप को कि बग्गा भगत ने जन्म ले लिया है वापस और ये ऐसे ऐसे गांव के आया हुआ है। बोले पूछो। तो उन्होंने बहुत सारे प्रश्न पूछे, उन प्रश्नों को वहीं जवाब दिया। उसके बाद मेरी माँ ढूंढती हुई पहुंच गई, मेरे दो गाल पर लगाए और मुझे घर लेके आ गई। फिर उसके बाद वो लोग वहाँ आए, उस समय आए तो उन्होंने दादी से पिताजी से निवेदन किया कि हम एक बार जानना चाहते हैं क्या है। पिताजी कह रहे कुछ नहीं, झूठ बोलता कुछ भी नहीं है। तो बोले नहीं हम एक बार जानना चाहते। तो तीनों बेटे आए थे, तो मैंने उनको वहाँ नाम आदि बोला कि आ, मेरा बड़ा बेटा रामवीर जग्गो है, दूसरा राम भरोसी, तीसरा छोटा छोटा रामवीर है। तो उनसे मैंने बात करी, उसके बाद बहुत सारी डिस्कशन हुई, लगभग छः महीने तक ये चर्चाएं चलती रही। उसके बाद उन्होंने स्थापित मान लिया कि हमारा पिता जिंदा है, हम आज से श्राद्ध नहीं करेंगे। आज गंगा जा गंगा जी नहाने आने जो कुछ जाना होता है तब भी मुझे वो फ़ोन करते हैं, कोई शादी विवाह होता है तब भी मुझे फ़ोन करते हैं। आज भी उस उस परिवार के निर्णय, पंचायत जो भी फैसले होते हैं वो मैं ही करता हूँ। आज भी मुझे लगभग एक सौ दो साल का वो लोग मानते हैं।